सभी को नमस्कार मैं मनोज मिश्रा आपके अपने यूटूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ 23 अक्टूबर को पटवार प्रिक्ष्या का आयूजन हुआ इसमें सेकिंड पारी में जो प्रसन पत्र आया था उसमें हिंदी से समंदित प्रस्नों के उत्तर हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगी कि हिंदी के प्रस्नों का सही उत्तर क्या होगा सबसे पहला प्रस्न है यथा सक्ती सब्द किस समास का उदहरण है इसमें सही उत्तर होता है एक नंबर अव्वी भाव यथा अव्वी सब्द है और प्रथम पद अव्वी होने पर अव्वी भाव समास होगा दूसरा प्रस्न है इसमें किस विकल्प में विलोम युग्म है इसमें दो नंबर विकल्प सही उत्तर है सम्मुख का विलोम सब्द होता है विमुख ये सही है बाकी सब्द हैं वो विलोम को प्रकट करने वाले नहीं है सम्मुख सामने विमुख पिछे ये विलोम युगम हुआ फिर है व्याकरण की द्रिष्टी से कौन सा सुद्ध वाक्य है पहला वाक्य है मैंने इस काम में बड़ी असुद्धी की लड़का मिठाई लेकर भागता हुआ घर आया मैं अपनी बात की इस्पष्टी करन के लिए तैयार हूँ और राम का वीर गाथा रामायन में है इसमें ते नंबर विकल्प से होगा मैं अपनी बात की इस्पष्टी करन के लिए तैयार हूँ बाकी में मैंने इस काम में बड़ी असुद्धी की जगे गलती होना चेहता असुद्धी की जगे गलती की लड़का मिठाई लेकर भागता हुआ नहीं दोड़ता हुआ तो सही होता फिर है अगला प्रसन किस वाक्यांस के लिए प्रयुक्त सब्द सार्थक नहीं है इसमें चार नंबर विकल्प सही है बारह महिनों में एक बार होने वाला बारह मासा नहीं कहलाता बारह मासा का मतलब तो है 12 महिनों में हमेसा होने वाला बाकी पांच मुखवाला पंचानन रात्री में विच्रन करने वाला निसाचर और जिसे सब के विशे में जानकारी हो सरवग़्य तेनू सही है पिर निम लिखी सब्दों पर विचार कीजी बताएं किस विकल्प की सभी सब्द शुद्ध है इसमें दो नंबर विकल्प सही होगा एक दो और ती नंबर समवारना सही है स्रीमती सही है इस्ताइत तो सही लिखावा है चोथा विकल्प जो उलंगन है वो गलत है उलंगन में एक ले बीच में आधा उर होना जीता उलंगन इस तरीके से होता उद धन लंगन से उलंगन बनता है तो उद लंगन में ले आधा उर होता तब ये सही माना जाता पिर किस विकल्प में सब्द युग्म का अर्थ भीत सही नहीं है इसमें चार नंबर विकल्प से उतर होगा आलोक का अर्थ प्रकास चहल पहल होता है और ए लोक जो इस लोक का नेहु दिखाई नेदी वही होगा तो आलोग का अर्थ इसमी जो अंधिरा लिखा है वो गलत है आलोग प्रकास होगा बाकी सभी सही है पास फंदा पास निकट परवाहे फिक्र चिंता प्रवाहे बहना चरम अंतिम चर्म चमडा बाकी सभी सही लिखी हुई है 145 नंबर क्यूस्चन है धोबी का कुत्ता घर का ने घाट का मुहावरे का सही भावार्थ क्या है इसमें ती नंबर विकल्प सही होगा जिसका कहीं ठीकाना ने हो कोई भी ठीकाना ने हो ने इधर का ने उधर का वही है धोबी का कुत्ता घर का ने घाट का अगला प्रसन है निम्न में से किस विकल्प की सभी सब्दों में उप्सरग तथा प्रत्ति दोनों का प्रयोग हुआ है यहां चार नंबर विकल्प सही है ए लोकिकता में ए उपसरग है लोक सब्द है इक उर्ता प्रत्ति है ए उपसरग लोक सब्द इक उर्ता प्रत्ति प्रसासन में प्रसासनिक में प्रे उपसरग है सासन सब्द है इक प्रत्ति है प्रे प्लस सासन प्लस इक से प्रसासनिक सब्द बना है तो यहां दोनों में उपसरक प्रत्ते का प्रियोग हो गया है 147 किस विकल्प में अंग्रेजी पारिभासिक सब्द का समकक्स हिंदी पारिभासिक सब्द सही लिखा है इसमें चार नंबर विकल्प सही है प्रोबीशन परिविक्षा कालकों कहते हैं प्रोबीशन जो नई नोगरी लगती है तो लगबग दो साल का पिरेड प्रोबीशन का पिरेड होता है उसे हिंदी में परिविक्षा कहा जाता है 148 नमबर किस विकल्प में फोर साइट सब्द का समकक्स हिंदी पारिभासिक सब्द सही है देखी फोर साइट का सही अर्थ होता है दूर दर्शीता तो यहां दो नमबर विकल्प दूर दर्शीता को सही उत्तर माना जाएगा 149 नमबर है किस सब्द का संदी विकल्प सही नहीं किया गया है इसमें हम दो नमबर को सही मानेंगी युधिष्टिर का संदी विकल्प होता है युधि धन इस्थिर से व्यंजन संदी के अनुसार युधिष्टिर सब्द बनता है तो युद्धी इस्तिर्व होता तो ये सही हो जाता बाकी सभी सच्चिव धन आले से सचिवाले राम धन अयन से रामायन और नमह धन ते से नमस्ते सभी सही लिखे हुए हैं एक सो पचास नमबर प्रसन है किस विकल्प में सभी सब्द परस पर प्रयायवाची नहीं हैं इसका सही उतर है दो नमबर पुत्री और सुता ये दो तो सही हैं लेकिन तनेय कार्थ पुत्र हो जाता है तनेय पुत्र इसकी जगे तनिया होता तो पुत्री मान लिया जाता बाकी रवी भासकर दिनकर सुर्य के प्रयवाची हैं गंगा भागिरती मंदाकिनी ये गंगा के प्रयवाची हैं तलवार समसीर असी तलवार के प्रयवाची हैं दो नंबर में तनेय सही सुमिलित नहीं है तो ये हिंदी के 12 प्रसन थे 23 अक्टूबर को आयवजित सेकंड सिप्ट के पारी में जो प्रिक्षा हुई उसमें आयवए हिंदी से समधित ये प्रसन है इससे पहले 23 अक्टूबर फर्स्ट पारी में आयवए प्रसनों की आंसर के भी डाली जा चुकी है आप यहीं प्लेलिस्ट में जाकर की उसका अवलूकन कर सकते हैं धन्यवाद और अधिक जानकारी के लिए बाकी जो प्रसन है वो आपको मिलते रहेंगी धन्यवाद सभी का